Hello everyone, a very very good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। मैं हूं आपकी अपनी English educator Amrit Kaur and welcome all of you to the platform Bankers Way. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, जान सकते हैं, थंबनेल ने और टाइटल ने बहुत कुछ तो क्लैरिटी कर ही दी होगी यहाँ पर। तो ये सीरीज़ जो टॉप 150 grammar rules की सीरीज़ है my dear students, ये हम लोगों ने यहाँ पर आपके लिए स्टार्ट करी है स्पेसिफिकली इस कॉन्टेक्स्ट के साथ कि मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं ये उनके दिमाग में था कि यस मैम हमें, एक सेकेंड, here we go, yes, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये सीरीज़ आप लोगों के सामने स्टार्ट हो गई है grammar rules की, और कोशिश मैं ये करूँगी because कई बार क्या होता है हम सभी को रूल्स आते हैं, अप्लाई करना भी पता है, लेकिन एग्ज़ाम टाइम पर हमसे गलती हो जाती है। मतलब कि प्रॉब्लम हम कहाँ फेस करते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम कहाँ आती है कि मैम एग्ज़ाम के अंदर ना ये रूल अप्लाई नहीं होते या फिर हमें समझ नहीं आते, एरर कहाँ है, फिल इन the blanks के अंदर जो फिलर क्वेश्चन है सिंगल हो या डबल हो उसमें कहाँ फिल करेंगे, या फिर मैम, अ, क्लोज टेस्ट में कहाँ आएगा, यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम जो है वो आती है। तो मैं क्या सही बोल रही हूँ सभी? एक बार मेरे को यार फटाफट से थम्स अप करके बता देंगे, और स्टूडेंट्स एक बार इस सेशन को जल्दी से शेयर भी कर देंगे, लाइक भी कर देंगे। <clears throat> एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, पूरे हम यहाँ पर सीरीज चलाएंगे। और आप देख रहे हो रूल नंबर 1, मतलब नंबर वाइज हम यहाँ पर क्वेश्चंस करेंगे। एक रूल का मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, वन रूल माने कि वन क्वेश्चन माने कि वन मार्क्स, है ना। तो ये चीज़ याद करनी आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है कि एक रूल माने कि एक रूल का मतलब होता है यहाँ पे वन क्वेश्चन या फिर वन नंबर। तो आइए देखते हैं, कोशिश करेंगे टर्न वाइज टर्न सभी रूल्स हम यहाँ पर कवर कर लें, और इस सीरीज़ में हर दिन आपको इस सीरीज़ का हिस्सा बनना है, हर दिन आपको इस सीरीज़ का पार्ट बनना है। बात करते हैं सबसे पहले कि सेशन मेरा लाइव होगा यहाँ पर 10 बजे से, जो आपको बिल्कुल भी भूलना नहीं है हर दिन, लेकिन केवल और केवल आज के लिए क्लास हमारी सो-, यहाँ पर शाम को जो अभी है वो 6 बजे को क्लास हो रही है। इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ बता देना चाहती हूँ कि आज जो है थर्टीएथ ऑफ March है, यानी कि कल थर्टी फर्स्ट ऑफ March को लास्ट डे है आपको अगर एनरोलमेंट करना है अपना किसी भी बैंक एग्जामिनेशन के सब्सक्रिप्शन के लिए, अगर आप सोच रहे हो ना गाइज। अब देखो यार, कहीं ना कहीं तो 2024 में सिलेक्शन मेरे प्यारे बच्चों लेना ही है, और वो सिलेक्शन ऐसे ही तो नहीं मिलने वाला है, उस सिलेक्शन के लिए करनी पड़ेगी कड़ी मेहनत। यानी कि आपको इस कोड के साथ AMRIT06 के साथ मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है, नंबर 1, फ्लैट 20% का ऑफ और 6 मंथ्स की एक्सटेंशन।
एक साल के साथ तीन महीने एक्सटेंडेड मिलेंगे और दो साल की वैलिडिटी के साथ छः महीने एक्सटेंडेड यहाँ मिलेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट था। इसके बाद अब हम सेशन को शुरू करने वाले हैं। <coughs> तो क्योंकि स्टूडेंट्स को लगता है कि मैम शुरुआत करते हैं तो नाउन का आज पहला रूल यहाँ पर हम समझ लेते हैं, देख लेते हैं कहीं पर कोई गलती, डाउट, दिक्कत, क्वेश्चन, क्वेरी किसी के भी दिमाग में रह मत जाए। तो माय डियर स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन हमें यहाँ पर ये बोलता है, सम नाउन्स आर सिंगुलर, कुछ नाउन सिंगुलर होते हैं and their meaning in their meanings but are used as the plural nouns and also take the plural verbs. कई बार हमें सुनने में कोई चीज़ लगती है कि वो प्लूरल है, यानी कि वो साउंड में लगती है कि वो प्लूरल है बट वो होती सिंगुलर है, या फिर कई बार हमें वो साउंड में लगती है, कुछ चीज़ें लगती हैं सिंगुलर है, कुछ चीज़ें लगती हैं प्यारे बच्चों प्लूरल है, बट होता उनका उल्टा है। तो ऐसे कुछ शब्द यहाँ पर हम देख लेते हैं। For example, the cattle are grazing in the field. अब यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर एस नहीं लगा था, लेकिन फिर भी मैंने आर का इस्तेमाल किया। जनरली हमने यही सीखा है ना कि सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी हमारा प्लूरल होगा। हम सीख कर तो यही आए हैं, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें, हेलो हेलो जी, हेलो, गुड इवनिंग एवरीवन, जो जो स्टूडेंट्स यहाँ पर है, बहुत बहुत मतलब बढ़िया आपको लगकर देख देख कर लग रहा है, लेकिन आप सेशन को एक बार शेयर ज़रूर कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ बात हुई कैटल आर ग्रेजिंग में हमने ये चीज़ लर्न करी कि प्यारे बच्चों यहाँ पर ये शब्द ऐसा है कि ये एक सिंगुलर की साउंड कर रहा है, लेकिन ये एक्ट हमेशा प्लूरल करेगा। पीपल आर, पुलिस आर, कभी लिखते हो पुलिसेस आर? नहीं, पुलिस आर या फिर पुलिस हैव, या तो आप हैव लगाते हो या फिर इसके साथ आर लगाते हो या वर लगाते हो। आर वर आपको ये बता रहा है, मतलब जब आप use of is am are कर रहे हो, वो आपको इज एम आर या फिर वॉज वर का जो यूज़ है वो क्या बता रहा है, सिर्फ और सिर्फ कि सेंटेंस आपका प्रेजेंट है या सेंटेंस आपका पास्ट है, इतना ही तो इन्फॉर्म कर रहा है वो आपको। Is am are was were जो आपके हेल्पिंग वर्ब्स हैं उनसे पता लग रहा है कि सेंटेंस की जो हमारी जो थीम है, टेंस कौन सा यूज़ कर रहे हैं। एक एक चीज़ मैं बता रही हूँ, इतना बेसिक से समझाने वाली हूँ ना, मतलब अगर ये डेढ़ सौ रूल पक्के तो मानो यार एग्जाम में नंबर भी पक्के, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन हमने बहुत बारीकी से यहाँ से समझ लिया है, आगे को बढ़ेंगे। यानी कि always such as people, cattle, police, ये चीज़ें क्या होंगी हमारे पास प्यारे बच्चों, इनके साथ हम प्लूरल वर्ब लगाएंगे। Nouns are singular in their meanings, are used as plural nouns and also take the plural verbs. चलिए, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया, क्लैरिटी मिल गई है। आगे एक बार यहाँ से हम बढ़ते हैं।
रूल नंबर टू को आप एक बार यहाँ पर समझेंगे मेरे साथ, ठीक है। रूल नंबर टू को हम यहाँ पर एक बार समझेंगे। आइए प्लीज रीड कीजिए। It's always better to read yourself first. पहले आप खुद पढ़ेंगे फिर मैं पढ़ाऊंगी तो चीज़ें और क्लियर होंगी। रूल नंबर टू बोलता है some nouns are always use in the plural form. कुछ नाउन्स ना हमेशा ही अपने प्लूरल फॉर्म में होते हैं, देयरफॉर वो प्लूरल वर्ब का भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि scissors, premises, thanks, spectacles etcetera. For example अगर मैं बोलूँ किसी सवाल में I forgot where I kept my spectacle, तो ये गलत हो जाएगा। I forgot where did I keep, अगर मैं डिड का यूज़ कर रही हूँ माय डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं यहाँ पर डिड लगा रही हूँ तो मैं first form of the verb का इस्तेमाल करूँगी। I forgot where did I keep my spectacles, S लगा दिया। या फिर मैं बोलूँगी have you seen my spectacles, have you seen my binoculars. एक बार देखेंगे, बाइनोक्यूलर्स, क्या लगा दिया जी, एस का यूज कर दिया, ठीक है। सिमिलरली सिजर्स, एस का यूज करा, प्रेमिसेस, ट्राउजर्स, ये सभी चीज़ें ऐसी हैं जो आपने समझी और देखी भाली चीज़ें हैं, लेकिन एग्जाम में प्रॉब्लम आ जाती है कि यार वर्ब कौन सा लगाएं। सही बोल रही हूँ, येस और नो? यार मुझे ना यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी आपकी एक्नॉलेजमेंट की कि आपको मेरी चीज़ें समझ आ रही हैं, मेरी बात समझ में आ रही है, येस और नो। बिल्कुल ये वाला जो हमने सेशन स्टार्ट किया है टॉप 150 रूल्स ऑफ ग्रामर का, आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन को आज से देख सकते हैं। देखो ना यार, रूल नंबर टू, रूल नंबर थ्री, कोई पिछली प्रीवियस क्लास तो नहीं कर रहे हम यहाँ पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो रूल नंबर टू बोलता है हमें, कुछ हमारे सवाल होते हैं, I can not find my trousers, where are they. क्या लिखा माय डियर स्टूडेंट्स, आर का उपयोग किया मैंने यहाँ पर, ठीक है जी। She ordered a pair spectacles online, she ordered a pair spectacles online, they are classy. Are लग गया, ट्राउजर्स में एस लग गया, स्पेक्टिकल्स में एस लग गया और यहाँ पर फिर से आर लग गया। यानी कि अब हमें इतना तो समझ में आया किस शब्द के साथ हमने सिंगुलर वर्ब लगाया और किस शब्द के साथ हमने प्लूरल वर्ब लगाया। सब लोग मुझे यहाँ थम्स अप करके बताएंगे कि यस मैम इतनी क्लैरिटी तो हो गई है। एक बार, ज़्यादा नहीं यार, एक बार थम्स अप लगा के बताओगे कि यस मैम इतनी क्लैरिटी हमें यहाँ पर हो गई है। चलिए आइए देखते हैं अगले क्वेश्चन को यहाँ से।
Here we go. आगे बढ़े। मतलब मेरे में इतने पेशेंस हैं कि शायद मैं एक रूल को पांच बार भी समझा सकती हूँ, तो अगर कहीं पर नहीं समझ में आई, you have to make me stop there and then and पूछो कि मैम ये वाली चीज़ सही है या नहीं। Very good, very good Aradhana, very good. ठीक है, आगे बढ़ेंगे। There are some nouns that always take singular verb. अब कुछ नाउन्स ऐसे हैं कि कुछ भी हो जाएगा लाइफ में, वो कहते हैं कुछ भी आपकी लाइफ में हो जाएगा, कुछ नाउन्स ऐसे रहेंगे कि वो हमेशा हमेशा से ही ना अपने साथ में सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक खास बात बता दूं मैं आपको, जैसे कि एक शब्द न्यूज़ है, न्यूज़ शब्द की एक खास बात मैं यहाँ पर बता दूं, ये शब्द है न्यूज़। न्यूज़ शब्द के साथ एक तो आप कभी भी ना लास्ट न्यूज़ नहीं बोलते हो, आप हमेशा से बोलते हो रीसेंट न्यूज़ या फिर आप बोलते हो latest news. Have you heard the latest news, have you heard the recent news, have you heard the latest news. Exam में ये एरर आता है, ठीक है। और जब बात करते हैं कि इसके साथ आप वर्ब कौन सा इस्तेमाल करेंगे, तो कभी भी आप ये नहीं लिखते हैं द न्यूज़ आर, आप हमेशा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करते हो। The news is interesting, did you come across the latest news, ठीक है ना। तो आपने देखा कहाँ कहाँ मैंने क्या यूज़ करा, एक तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल किया नंबर वन, इसके साथ मैंने लेटेस्ट और रीसेंट का इस्तेमाल किया number two, number three did वाले वर्ब के साथ मैंने first form of the verb का, डिड शब्द के साथ first form of the verb का इस्तेमाल किया। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो निरंतर प्रैक्टिस के साथ आएंगी। मैं बहुत ज़्यादा नहीं गहराई में आपको बता रही, टाइम वेस्ट कर रही, आप क्या यहाँ पर स्टूडेंट्स का टाइम वेस्ट हो, बट भगा भी नहीं रही हूँ, मतलब क्लैरिटी पूरी हो रही है, एक एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो रही है। हमारे यहाँ पर तीन रूल्स क्लियर हो गए, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे इसी के साथ रूल नंबर थ्री हमने यहाँ पर कवर किया। For example my dear students, if I am telling you that maths is my favourite subject, ठीक है, मैथ्स क्या है मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, ये रूल आपको समझ आना चाहिए यहाँ पर। Maths is my favourite subject, क्या लिखा है, मैथमेटिक्स हो गया या फिर मैथ्स हो गया यहाँ पर, ठीक है जी, क्या हो गया, mathematics is my favourite subject. कहने को यहाँ पर स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि मैम एस लग रहा है यहाँ पर, पर यहाँ पर तो हमने आई लगाया, सॉरी is लगाया, क्योंकि आपने कुछ शब्द देखे होंगे इकोनॉमिक्स के साथ लग रहा है एस। फिर आपके पास कुछ और शब्द हैं जैसे कि स्टैटिस्टिक्स के साथ भी लग रहा है एस, मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स, स्टैटिस्टिक्स या फिर फिजिक्स, यहाँ पर भी लग गया एस। इन सभी के साथ आप सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है जी, सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करेंगे इन सभी के साथ। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल देखकर समझाती हूँ यहाँ पर आपको। For example, if I से, if I से डार्ट्स एक गेम है, darts is an interesting game. Darts क्या है प्यारे बच्चों? डार्ट्स एक गेम का नाम है ना, तो मैंने सवाल बना दिया darts is an interesting game. जो डार्ट्स है वो गेम है। अब कहने को स्टूडेंट्स मेरे बोलेंगे मैम एस लगाए तो आपने इज का यूज़ क्यों किया, सिंगुलर वर्ब लगाया, क्योंकि ये एक गेम का नाम था, ठीक है। ऐसे ही एक और शब्द बताती हूँ, मीजल्स इज अ डिजीज। अब यहाँ पर मैंने लिखा मीजल्स, ठीक है जी, मीजल्स में भी तो एस लग रहा है, लेकिन मैं बोलूँगी is. Measles are a disease नहीं बोलूँगी, I will say measles is a disease. सभी स्टूडेंट्स मुझे यहाँ तक बताएंगे कि क्लियर है। वेरी गुड, वेरी गुड, आराधना ने बहुत अच्छा रिप्लाई किया है ma'am. Measles, mumps, gymnastics, rabies, sorry rabies not a rabies. Very good, very good. तो यहाँ तक क्लियर है, मतलब छोटे छोटे कॉन्सेप्ट सारे आपके क्लियर होते चले जा रहे हैं, बड़े कॉन्सेप्ट्स पे भी जाएंगे, पर आज से शुरुआत कर रहे हैं तो थोड़ा बेसिक से ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। चलिए यहाँ तक हमारी क्लैरिटी हुई। The news of his suicide is not true, mathematics is my favourite subject. Rule number 4 को यहाँ पर देखेंगे। Some nouns indicate number, measure, money, length and weight. क्या इंडिकेट करते हैं? नंबर, मेजर, मनी, लेंथ और वेट को इंडिकेट करते हैं। कुछ नाउन्स ऐसे हैं जो इनको इंडिकेट करते हैं। तो they remain unchanged when any definite numeral precedes these nouns. For example, she bought 2 dozen eggs from the shop. क्या लिखा मैंने? डजन से पहले जब भी कभी एक नंबर लग जाए, वेट, लेंथ, अमाउंट, इन सबसे पहले क्या लिखा है ये? ये देखेंगे number, measure, money, length, weight, इनसे पहले अगर एक नंबर लग जाए प्यारे बच्चों, जैसे कि यहाँ पर 2 लग गया है, तो इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, वो डजन रहेगा, नॉट डजन्स, ठीक है ना, नॉट डजन्स, यहाँ पर डजन रहेगा। She bought 2 dozen eggs from the shop. My office is 5 kilometers from my house, not kilometer. ठीक है, यहाँ तक क्लैरिटी है, 5 किलोमीटर नॉट किलोमीटर्स, यहाँ तक क्लैरिटी है सबको? कोई कंफ्यूजन है तो आगे बढ़ेंगे सभी students. All right, here we go. ठीक है, लेट्स जस्ट मूव फॉरवर्ड। अब बात हो रही है कलेक्टिव की, अब बात हो रही है माय डियर स्टूडेंट्स कलेक्टिव की। ठीक है, इसको एक बार रब कर देते हैं यहाँ से। ठीक है, collective nouns are used both in singular and plural forms. अब बहुत बार स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है कि कलेक्टिव नाउन जैसे कुछ चीज़ें हैं कि मैम कलेक्टिव में हम सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करें, प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करें, समझ में नहीं आता, कंफ्यूजन होती है, विच इज़ ओके, और हम यहाँ पर शायद अपनी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए बैठे हैं। ठीक है, तो प्लीज़ आप लोगों से गुजारिश है, एक तो आप मेरे साथ टेन ओ क्लॉक हर दिन मेरी क्लास होती है, लाइव क्लास होती है, यूट्यूब पे होती है, कहाँ पर होती है, bankers way पर, तो हर दिन मॉर्निंग में मेरे साथ जुड़ेंगे। और 12 बजे मेरी एक फ्री क्लास होती है, यानी कि स्पेशल क्लास, तो मेरे हर स्टूडेंट, अ, चाहे उस सेशन को देख सकते हैं, तो प्लीज़ उस सेशन में ज़रूर ज़रूर जुड़े मेरे साथ हर दिन। कलेक्टिव नाउन्स दोनों तरीके से यूज़ हमारे हो जाते हैं, चाहे तो सिंगुलर फॉर्म में हो अपनी या फिर अपनी प्लूरल फॉर्म में हो। आओ देखते हैं कैसे। The government is a great achievement of civilization. The government is a great achievement of civilization. The jury were divided. अब मैं ज्यूरी इज भी लिख सकती हूँ और ज्यूरी आर भी लिख सकती हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ देखूँ, <clears throat> jury is oblique are, jury was oblique were. यहाँ पे तो हमें सिंपली समझ आ गया कि ये पास्ट की बात हो रही है, यहाँ पे समझ में आ गया कि ये एक प्रेजेंट की बात हो रही है। Jury is taking the decision, jury were divided, jury divide हो गई थी, स्प्लिट हो गई थी, तो प्लूरल फॉर्म लगा दिया। और जूरी डिसीजन ले रही है तो jury is taking a call. ठीक है, तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको सभी की सभी समझ में आती चली जा रही हैं स्टेप बाय स्टेप। क्लियर है? Rule number 6, rule number 6, there are nouns that give different meanings when used as singular and other meanings when used as plural.
कुछ नाउन्स ऐसे हैं कि वो डिफरेंट मीनिंग्स के साथ डिफरेंट चीज़ का इस्तेमाल करके बताएंगे। फॉर एग्जाम्पल देखिए, ऐसे भी नाउन्स हैं that give different meanings when used as singular and different meanings when used as plural noun. ऐसे भी कुछ नाउन्स होते हैं। एक एग्जाम्पल ही बताती हूँ, मतलब कुछ कई जगहों पर तो क्या होता है, अगर आपने एस भी लगा दिया ना तो उसका मीनिंग ही चेंज होकर के आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको सिर्फ बोलूँ, I need a quarter of pizza, ठीक है, मुझे एक क्वार्टर चाहिए पिज्ज़ा का। या मैं बोलूँ she stays in the quarters, she stays in the quarters. तो यहाँ क्वार्टर्स का मतलब हो गया प्यारे बच्चों फ्लैट्स, और यहाँ पर मतलब हो गया वन फोर्थ यानी कि एक चौथाई। क्या मैं आप सभी को सही बता रही हूँ यहाँ पर? वेरी गुड, सभी स्टूडेंट्स ने अपना अपना आंसर यहाँ पर लगा दिया है, which is very very good. आप लोग जल्दी से अपना आंसर फिर से एक बार यहाँ पर लगा देंगे। सेशन को यार एक बार शेयर ज़रूर कर देंगे, बिना हिचकिचाहट के, बिना कंजूसी के, फटाफट से शेयर कर दोगे, ठीक है ना। चलिए, तो ये क्वार्टर का मतलब क्या हुआ, एक चौथाई, मतलब कि ये एक सर्कल है, ये उसका एक चौथाई हिस्सा है। मुझे पिज्ज़ा का एक चौथाई हिस्सा दे दो please, can you please share one quarter of pizza with me. Number two मैंने यहाँ पर बोला क्वार्टर्स, तो यार she stays in the RBI quarters, ठीक है, वो आरबीआई क्वार्टर्स में रहती है। आरबीआई, क्या फ़र्क देखा आपने, फ़र्क क्या महसूस किया? फ़र्क इतना ही था, यहाँ पर ये एस लगा था और यहाँ पर एस नहीं लगा था, तो उस एस ने सेंटेंस का मतलब ही बदल दिया। Compensation, compensations, work and works, ऐसे बहुत सारे आप लोग देखेंगे सवाल आपको दिखेंगे अभी, ठीक है। आइए देखते हैं। Good means wise and goods means property. अब ये गुड का मतलब होता है वाइज, लेकिन वहीं पर अगर आप गुड्स लगा दो तो वो प्रॉपर्टी बन गया, गुड्स एंड सर्विसेज, चीज़ें बन जाता है वो, फिर चीज़ें बन जाता है। सिर्फ एक एस का ही कमाल है यहाँ पर। सही बोल रही हूँ, येस और नो, जल्दी से मुझे थम्स अप करके बताएंगे, जल्दी से, फटाफट से। क्लैरिटी है सबको? कहीं कंफ्यूजन है तो प्लीज़ बताएंगे, थम्स अप भी करते चले जाएंगे। I am looking to your options जो आप लगा रहे हो। गुड, क्लैरिटी है, आगे बढ़ेंगे यहाँ से। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड। तो मतलब हर जगहों में कुछ ना कुछ चेंजेस यहाँ पे आपने देखने को मिले, यानी कि उसकी सिंगुलर फॉर्म में प्लूरल फॉर्म में कुछ ना कुछ अंतर है। ओके, यहाँ पर फिर से मेरे पास कुछ ऑप्शंस हैं आपके लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम देखते हैं, authority is command while authorities means people in power. यहीं पे आप एक बार फटाफट से इसको समझेंगे मेरे साथ, क्या लिखा है यहाँ पर, अथॉरिटी एंड अथॉरिटीज। साथ ही में देखेंगे जो यहाँ पर force, forces, wages and okay, wage and wages, ठीक है, कंटेंट, कंटेंट्स, आयरन, आयरन्स। यहाँ पर यही एग्जैक्टली क्या होता है कि एग्ज़ाम में आपको ऐसे सवालों में कुछ एरर्स में कुछ सवाल आ जाता है और वहाँ पर या तो हमें मीनिंग नहीं पता होता यहाँ, या फिर अगर हमारे पास कोई ऑप्शन होता है तो हम फाइंड आउट ही नहीं कर पाते कि एरर है कहाँ एक्चुअल में, भाई एरर कहाँ है, नहीं फाइंड आउट कर पाते। अथॉरिटी कमांड, अथॉरिटी is command कि यार can you give me the authority to handle the particular examination, आप मुझे अथॉरिटी दे दो कि मैं ये काम करूँगी। You give, delegate करते हो ना काम को, आप मुझे अथॉरिटी दे दो, I will do this. Would and woods, very good. तो स्टूडेंट्स ने अपनी अपनी मर्जी से यहाँ यहाँ ऑप्शंस लगाए हैं और कोशिश करो कि हर स्टूडेंट यहाँ पर अपने अपने ऑप्शंस लगा सकें। अथॉरिटीज़, उसको पीपल इन पावर है ना, mean the people in power. This is the the, uh, ये एक रिस्पेक्टिव अथॉरिटी है, है ना, दिस इज द अथॉरिटीज़, ये वो वाले लोग हैं जो इन पावर हैं, जो ये काम कर सकते हैं। फोर्स का मतलब होता है स्ट्रेंथ, वेयर इन फोर्सेस का मतलब होता है आर्मी, ठीक है, वाइल्ड फोर्सेस, इंडियन फोर्सेस। आगे देखते हैं, वेजेस को सिंगुलर फॉर्म में आप बोलते हैं punishment, while wages are already the labour charges use in the plural form. एक होती है वेज, एक होती है वेजेस, जो आप डेली वेजेस के वर्कर्स को, अ, रेगुलर पैसे देते हैं ना ऑन द डेली बेसिस, उसको डेली वेज वर्कर्स बोलते हैं। जिनको मंथली मिलता है उसको आप सैलरी बोलते हैं। आई थिंक ये सब चीज़ें पता है आपको। चलिए, कंटेंट का मतलब होता है satisfaction, I, I the feeling of contentment. एक होता है ना यार खुशी की भावना, सेटिस्फैक्शन की भावना, कंटेंट। लेकिन कंटेंट्स क्या बन जाता है, थिंग्स कंटेंट, है ना। बोलते हैं ना यार इस बुक में what, what is the table of contents, table of contents क्या है, या फिर बहुत, बहुत से बार हम बोलते हैं what is the T O C, have you, uh, read और have you seen the T O C, table of contents देखा है आपने कि लिस्ट क्या है।
इसमें इंक्लूजन्स क्या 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 है, चीज़ें जो इसमें एडेड हैं, ठीक है। आयरन का मतलब होता है मेटल, वाइल आयरन्स का मतलब होता है चेन्स और फेटर्स। ओके, बेड़ियाँ होती हैं chains. The accused were tied in irons. Irons actually irons नहीं बोलते, आयंस बोलते हैं इसे। तो आयंस का मतलब होता है उसे बेड़ियाँ बंधी हैं। अब ये सवाल एग्जाम में कम से कम मैंने तो बहुत जगहों में देखा है कि इस क्वेश्चन के ऊपर एक एरर का सवाल था। आयंस, द एक्यूज जो आरोपी है, he was tied in irons. तो आयरन में टाइड नहीं था, आयरन्स में टाइड था विद एस। तो यहाँ आपने देखा कि हमने एक नहीं, दो नहीं, बहुत सारी चीज़ें समझी हैं। टर्न वाइज प्रॉब्लम, मुसीबत, मुश्किल कहाँ आती है माय डियर? बहुत बार ऐसा होता है मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, कि हमें कंफ्यूजन का सामना करना पड़ता है और बहुत सारी जगहों पे ना शायद पता भी नहीं होता कि आ, ये पर्टिकुलर नाउन है तो ये कौन सा नाउन है, शायद हमें ये भी नहीं पता होता। तो नाउन की पहचान करना अपने आप में एक टास्क है, ठीक है। कुछ भी कह लो यार, कोई भी पार्ट ऑफ स्पीच कह लो, नॉट जस्ट नाउन। कई बार हमें शायद ये नहीं पता होता कि किसी चीज़ को आइडेंटिफाई कैसे करना है, ठीक है। कई बार प्यारे बच्चों हमें ये भी नहीं पता होता कि उस चीज़ की पोजीशन कहाँ पर लगेगी। मान लो एक सेंटेंस है, उस सेंटेंस में मैं आपसे पहले ही पूछ लूँ कि क्या आप मुझे बता सकते हो कि एडवर्ब कहाँ लगेगा। एक सवाल, एक एग्जाम्पल मैं आपसे पूछती हूँ। अगर मैं आपसे पूछूं कि प्लीज़ बता दो यहाँ पे एडवर्ब कहाँ लगेगा, बता पाओगे? शायद कोई बता पाए, शायद कोई ना भी बता पाए। क्यों? सारा खेल तो ये प्रैक्टिस का है, सारा खेल ये प्रैक्टिस का ही है। So for example if I say कि प्यारे बच्चों एडवर्ब की बात करते हैं, तो या तो आप किसी सेंटेंस के स्टार्टर में लगा लो, यानी कि अगर आपका ये सब्जेक्ट है तो मैं आपको बोल दूं माय डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप एक एडवर्ब लगा सकते हो सब्जेक्ट से पहले। <clears throat> For example, suddenly she went upstairs. यार वो अचानक से ना ऊपर चली गई। मैंने क्या लिखा? अचानक से वो ऊपर चली गई। Suddenly she went upstairs, suddenly she ran from X Y Z place, जहां पर भी बैठ। Suddenly she ran, suddenly she went upstairs. तो मतलब सवाल यहाँ पर ये है कि आपने इसको यूज कैसे किया माय डियर स्टूडेंट्स। मैंने लिख दिया suddenly, suddenly she ran, suddenly she ran. चलो यहीं पे ख़त्म करते हैं कि रैन, आगे नहीं सेंटेंस लिखती, अपस्टेयर्स डाउनस्टेयर्स बात की बात है, लेकिन सब्जेक्ट से पहले हमारी पोजीशन क्या हो गई, एडवर्ब की पोजीशन, तो ये हमारा अप्रोप्रिएट एक रूल हुआ। या फिर मैं आपको बोल दूं प्यारे बच्चों, सेंटेंस एक सेंटेंस है, उसके अंत में, एंड में एडवर्ब आ रहा है। तो ये कुछ छोटी छोटी सी ट्रिक्स हैं जो शायद एक रेगुलर प्रैक्टिस, निरंतर प्रैक्टिस के साथ ही आपको समझ में आएंगी, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ के साथ समझ में आएगी। तो एक रूल हमारा ये हुआ, एक रूल मैं बोलूँगी यार यहीं पे ना हम यहाँ पर अंत में इसको लगा देंगे एडवर्ब को। एक रूल मैं आपको बोल दूँ यहाँ पर, एक रूल मैं आपको बोल दूँ प्यारे बच्चों कि आ, सब छोड़ो यार, यहाँ पर आपका एक हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, ये स्पेस है और ये मेन वर्ब है, तो यानी कि आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब, जिसको आप हेल्पिंग भी बोलते हैं और ऑक्सिलरी भी बोलते हैं, तो प्यारे बच्चों after the helping verb adverb आएगा, लेकिन आपके मेन वर्ब से पहले आएगा। तो ये भी अपने आप में एक रूल है। क्या आपको पता था ये रूल? हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता हो, लेकिन ऑन द अदर हैंड बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना पता हो। तो आपके लिए क्या हुआ, आज ये सेशन एक रिविजन, रिविजन सेशन हुआ और आपने ये सभी के सभी रूल्स यहाँ पर बहुत अच्छे से कर लिए। She is dressed beautifully, she is beautifully dressed. क्या हो गया सेंटेंस, क्या बनाया मैंने यहाँ पर, सेंटेंस बना दिया शी इज ब्यूटीफुली ड्रेस्ड। तो यहाँ पर क्या हो गया, अभी तुरंत आपके हैंड टू हैंड, मतलब यहाँ आपके साथ मैं रूल बना रही हूँ और यहाँ दिमाग में उसका एग्जाम्पल बना के छाप रही हूँ, बस इस प्रकार से काम हो रहा है। तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, शी इज, शी हो गया एक सब्जेक्ट, इज हो गया आपका हेल्पिंग वर्ब या फिर ऑक्सिलरी वर्ब। तो मैंने क्या बोला, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगेगा एडवर्ब और मेन वर्ब से पहले लगेगा। She is beautifully, beautifully dressed. क्या ये सही है सेंटेंस? जल्दी से बताओ क्या ये सेंटेंस सही है, यस और नो, जल्दी से फटाफट से मुझे बता दोगे यहाँ कमेंट करके। आंसर्स लगाएंगे यहाँ पे कमेंट्स में, देख रही हूँ कि इतनी जल्दी से कमेंट्स नहीं लगा रहे हो बच्चे, क्यों लग क्यों नहीं लगा रहे पता नहीं। तो ड्रेस एक मेन वर्ब का काम कर रहा है, इज एक हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, इस रूल में ये यहाँ पर फिट बैठ रहे हैं। पिछला रूल भी एक बार देख लेते हैं।
क्या लिखा था? सडनली she रैन। अब शी क्या है? एक सब्जेक्ट है, रैन एक वर्ब है, और सडनली अचानक से, अचानक से शी रैन, तो ये क्या हो गया? ये एक एडवर्ब हो गया। यानी कि एडवर्ब कहाँ लगा? सब्जेक्ट से पहले, सब्जेक्ट से पहले। ये सिर्फ एक तरीका है आप लोग को और बेहतर समझाने का, अदरवाइज तो मैंने आपके सामने सारे रूल्स किए हैं। और इन सेशंस को हल्के में नहीं लेना, हर दिन अटेंड करने हैं ये सेशंस, हर दिन आप लोगों के लिए यार ये सीरीज़ बनी है। ट्रस्ट मी, जितनी मेहनत मैं आप लोगों के लिए कर रही हूँ अभी, इसीलिए कि आप लोग ये सेशंस को अटेंड कर सके। दस बजे आपने मुझे हर दिन लाइव जुड़ना है bankers way पर। ऐसे ही कुछ और रूल्स जानने के लिए आप मेरे साथ बारह बजे को मेरी क्लास में, स्पेशल क्लास में जुड़ सकते हैं, ट्वेल्व, ट्वेल्व पी एम पर, ठीक है। एक खास बात मैं और बताऊंगी आप लोगों को यहाँ पर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनको शायद अभी एग्जैक्टली ये नहीं पता कि, एक सेकेंड, ठीक है, तो कुछ ऐड करके मैं यहाँ दिखा देती हूँ कि कैसे आप मेरे सेशंस में जुड़ सकते हैं मेरे साथ, ठीक है, कैसे आप मुझे कहाँ फाइंड कर सकते हो, कहाँ से मुझे ढूंढोगे। तो कुछ ऐसे सेशंस देख लो पहले तो, मॉडल्स वन शॉट, इंग्लिश के कुछ test one shot, grammar one shot, या अगर आप लोग को प्रोनाउंस करना हो, नाउन्स करना हो, तो pronouns one shot by Amrit Kaur ma'am डाल दोगे, पूरा का पूरा सेशन आपके सामने आ जाएगा। अब आप क्या करेंगे, बहुत इत्मीनान से सुनेंगे जो मैं समझाने जा रही हूँ। एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, कौन सी आपको? Unacademy की लर्नर ऐप को, ठीक है जी। सर्च कॉलम पे आपने Bank Exams टाइप किया, नीचे दिए गए ड्रॉप डाउन बॉक्स से, वहाँ पर आपने अमृतपाल सोडी, ये मेरा नाम है, इस नाम को डाला और इस पेज को प्यारे बच्चों आपने फॉलो कर लिया, ठीक है। इस पेज को आपने फॉलो कर लिया, वहाँ पर आपको दिखे मेरे कुछ फ्री क्लासेस और मेरे फ्री बैचेस। क्योंकि अब बहुत सारे बच्चों को लगता है मैम आरबीआई का बैच कहाँ मिलेगा हमें, मैम हमें फाउंडेशन बैच कहाँ मिलेगा, अगर आपके साथ तैयारी करनी है, मेरे साथ आपको पढ़ना है, इसी तरीके से एक एक चीज़ की बेसिक्स को और कॉन्सेप्ट्स को समझना है तो कैसे समझेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप मेरी फ्री क्लास में एनरोल हो सकते हैं बारह बजे daily Monday to Saturday. Batches में आप अगेन जुड़ सकते हैं और इस कोड के साथ AMRIT06 कोड के साथ प्यारे बच्चों आपको डिस्काउंट भी काफ़ी बेहतर मिल जाएगा, काफ़ी बेहतर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। आइए दिखाती हूँ।
Top 140 rules of grammar देख रहे हो, क्लास वाइज, क्लास 5, 13, 10, मतलब अलग अलग क्लासेस हैं जो आपको हर दिन मिलेंगी इस तरीके से। ये प्रॉपर प्रॉपर एक बैच है, आरबीआई ग्रेड बी का बैच, देख रहे हैं प्यारे बच्चों। और ये है मेरे पास एक फाउंडेशन का बैच। यहाँ पर मैंने अपने स्टूडेंट्स को नाउन भी ना 4 से 5 क्लासेस लगा करके समझाया है, मतलब कि इस बैच के बाद कोई भी एग्ज़ाम देने चले जाओ, कहीं पर भी मार नहीं खाओगे, चाहे वो एक छोटा टॉपिक है, चाहे वो एक गंभीर प्रॉब्लमेटिक टॉपिक है, कहीं मार नहीं खाओगे। तो यहाँ पर आप गए, इस पे ऊपर क्लिक करोगे, आपके पास आप प्रोबेबली एक डेमो भी देख पाओगे, ठीक है। क्लास का जो प्लान होता है, जो प्लानर कह लो, ब्रोशर कह लो, वो भी देख पाओगे, ठीक है। और यहीं पर आपके पास ऑप्शन आएगा बैच में एनरोल होने का, तो एनरोल भी हो सकते हो आप बैच में। एनरोल होने के लिए मेरे प्यारे बच्चों आपको लगाना है कोड AMRIT06, ये कोड लगाना है, ये वाला कोड, ठीक है जी, ये वाला कोड आपने लगाना है और आपको ज़रूर ज़रूर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। इसी के साथ I think it's time to take a leave now, और अब मैं चलती हूँ यहाँ से, लेकिन पीडीएफ कहाँ से मिलेगी? बहुत बढ़िया, जब सारे के सारे रूल्स हमारे ख़त्म हो जाएंगे मैं खुद ब खुद आपको पीडीएफ दे दूँगी। अभी तो रूल्स ख़त्म ही नहीं हुए, इतने सारी स्लाइड्स हैं जो अभी बची हैं, हर दिन क्लास होगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये फाउंडेशन बैच मेरा 2 बजे चलता है, यहाँ पर ये 4 बजे चलता है। बहुत ज़रूरी है यार कि अगर आप फॉर्म्स पे पैसा भर रहे हो, अपना टाइम एनर्जी एफर्ट लगा रहे हो, तो कुछ पैसा बैच में इन्वेस्ट करो। जहाँ से मैंने आपको बोला है कि ये फाउंडेशन बैच ऐसा बैच है कि 4-5 क्लासेस में आपको कुछ कुछ समझ में आ रहा है, यानी कि आप आज भी एनरोलमेंट लेते हो तो आपके पास लाइव क्लास भी है, आपके पास रिकॉर्डिंग्स भी है, टीचर का एक्सेस भी है। ये क्लास में पैसे लगाए कभी व्यर्थ नहीं जाएंगे, ये आपके हमेशा साथ देंगे किसी ना किसी एग्ज़ाम को क्लियर करने में। ये नोट्स बहुत हेल्पफुल रहेंगे। शायद अगर मैंने एग्ज़ाम्स दिए हैं अपने लाइफ में तो मैंने बहुत क्लासेस भी अटेंड करी हैं, which really makes a difference, trust me. Teacher अपने एक्सपीरियंस के साथ आपको जो बता रहे हैं, समझा रहे हैं, वही आपको वहाँ पेपर में टाइम, एक्यूरेसी, स्पीड, ये तीन चीज़ें ही तो फॉलो करनी है। सिर्फ इन, इनके बलबूते पे मैं ये नहीं कहूँगी यार कि इसकी वजह से ही पेपर क्लियर नहीं होगा, बट ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं जो पेपर निकलवा देंगी, टाइम, आपकी स्पीड, आपकी एक्यूरेसी। चाहे आपको यार रटा हुआ, आपकी इंग्लिश बहुत फ्लुएंट है, आपका अदर सब्जेक्ट्स बहुत फ्लुएंट है, टाइम नहीं है, स्पीड नहीं है, एक्यूरेसी नहीं है, everything went in vain and everything will go in vain अगर ये चीज़ें स्ट्रांग नहीं है। All right, so thank you so much. This is Amrit Kaur and it's time to take a leave. जल्द ही मिलेंगे अब हम अपकमिंग सेशंस में सुबह 10 बजे यूट्यूब चैनल पर bankers way, एंड उसके बाद तुरंत 12 बजे फॉर द स्पेशल क्लास जो कि फ्री क्लास है। तो ये दोनों क्लासेस फ्री हैं। 12 बजे वाली क्लास ऐप पे होगी, इनफैक्ट ये दोनों क्लासेस भी ऐप पे होंगी, प्लस ये 12 पी एम वाली क्लास भी, तीनों चीज़ें आपको ऐप पे मिलेंगी। और 10 बजे यूट्यूब लाइव। कोई भी टॉपिक्स आपको सेलेक्ट करने हैं, जैसे कि या फिर चूज़ करने हैं, pronouns by Amrit Kaur ma'am, modals by Amrit Kaur ma'am, YouTube पे सर्च कर सकते हो। कोई भी आज के सेशन से रिलेटेड कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेश्चंस हैं, do put the doubts in the comment box. मैं ज़रूर उनको देखकर I would definitely try to address each and every doubt. Thank you and have a great day guys. और एक छोटा सा समय निकाल कर ना ज़रूर बताना कि सेशन कैसा लगा, बस एक वर्ड में चाहे बताना, पर ज़रूर बताना। Thank you and see you guys.